Hindi Reading Practice शुरू करते हैं। किसी किसी त्योहार त्योहार को मनाने मनाने के लिए लिए स्वच्छ स्वच्छ मन मन का होना होना बहुत बहुत ज़रूरी ज़रूरी है। संबंधों संबंधों में जब जब भी हम हम द र द दर्द में होते होते हैं तो प्यार प्यार और और स्नेह स्नेह की ऊर्जा ऊर्जा का बहाव बहाव नहीं नहीं होता होता है। हम हम आपस आपस में मिल मिल सकते सकते हैं। सेलिब्रेट सेलिब्रेट कर कर सकते सकते हैं। मुस्कुरा मुस्कुरा सकते सकते हैं। मीठी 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 बातें बातें कर कर सकते सकते हैं। लेकिन लेकिन हमने हमने एक एक दूसरे दूसरे को ऊर्जा ऊर्जा कौन कौन सी दी। भाई भाई बहन बहन के मधुर मधुर संबंधों संबंधों का प्रतीक प्रतीक है। रक्षाबंधन रक्षाबंधन का त्योहार त्योहार यह यह जितना जितना महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण है उतना उतना ही यह यह नाजुक नाजुक धागों धागों से बंधा बंधा होता होता है। जैसे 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 हम हम बड़े बड़े होते होते गए गए तो हमारे हमारे संस्कार संस्कार बदलते बदलते गए गए। बहन बहन बोलती बोलती है मेरा मेरा भाई भाई बदल बदल गया गया है। अब अब भाई भाई की शादी शादी हो गई गई। उनके उनके कार्मिक कार्मिक अकाउंट अकाउंट में जो नई नई आत्मा आत्मा आई आई चाहे चाहे वो उनकी उनकी पत्नी पत्नी उनके उनके बच्चे बच्चे हैं तो उनके उनके भी संस्कारों संस्कारों में थोड़ा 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 परिवर्तन परिवर्तन आया आया। वे जैसे जैसे दस या बीस साल साल की उम्र उम्र में थे, अब अब वैसे वैसे नहीं नहीं।
रहेंगे रहेंगे। आज आज वे चालीस साल साल के हैं तो उनके उनके संस्कार संस्कार बदल बदल गए गए। हम हम तो बहुत बहुत सहजता सहजता से कह कह देते देते हैं कि मेरा मेरा भाई भाई या मेरी मेरी बहन बहन बदल बदल गई गई है। भाई भाई बहन बहन का पवित्र पवित्र संबंध संबंध होता होता है। मतलब मतलब एक एक दूसरे दूसरे के लिए लिए कोई कोई गलत गलत सोच सोच नहीं नहीं होती होती है। पवित्र पवित्र संबंध संबंध का मतलब मतलब मेरी मेरी आत्मा आत्मा दूसरी दूसरी आत्मा के लिए लिए गलत गलत नहीं नहीं सोच सोच सकती सकती रक्षा बंधन रक्षाबंधन के त्योहार त्योहार पर पर जो सबसे सबसे अच्छा अच्छा गिफ्ट गिफ्ट हम हम एक एक दूसरे दूसरे को देंगे देंगे। वो है शुभ शुभ भावनाओं भावनाओं का आशीर्वाद आशीर्वाद। यह यह उस उस धागे धागे की बात बात ही नहीं नहीं है। यह यह तो उस उस धागे धागे के प्यार प्यार पवित्रता पवित्रता और और रक्षा रक्षा की बात बात है। अब अब आज आज के वक्त वक्त में यह यह महसूस महसूस करना करना है कि रक्षा रक्षा किससे किससे करनी करनी है। और और रक्षा रक्षा का बंधन बंधन क्या है। इसको इसको समझना समझना जरूरी जरूरी है। आज आज हम हम देखते देखते हैं कि रिश्तों रिश्तों के मायने मायने बदल बदल गए गए हैं। हम हम पहले पहले देखते देखते थे कि हर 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 घर घर में पूजा पूजा हवन हवन होता होता था तो उसके उसके बाद बाद पंडित पंडित जी एक एक धागा धागा बांधते बांधते थे। कई कई बार बार तो उस उस धागे धागे को हम हम लंबे लंबे समय समय तक तक पहने पहने रहते रहते थे।
हम हम जब जब पूजा पूजा में बैठते बैठते हैं तो हम हम देवी देवी देवताओं देवताओं का आह्वान आह्वान करते करते हैं। अपने अपने अंदर अंदर की दिव्यता दिव्यता जगाते जगाते हैं। जब जब पंडित पंडित जो कहते हैं, जो कहते कहते हैं कि देवी देवी देवता देवता हमारी हमारी रक्षा रक्षा करेंगे करेंगे। मतलब मतलब हमारी हमारी अपनी अपनी दिव्यता दिव्यता ही हमारी हमारी रक्षा रक्षा करेगी करेगी। जब जब पंडित पंडित जी धागा धागा बांधते बांधते हैं तो इसका इसका मतलब मतलब है कि मैंने मैंने आज आज ये प्रतिज्ञा प्रतिज्ञा की धागा धागा बांध कर बांध कर कहते कहते हैं ये धागा धागा आपकी आपकी रक्षा रक्षा करेगा करेगा। धागे धागे में धागे में शक्ति शक्ति है। धागा धागा बांध कर बांध कर हम हम याद याद रखेंगे रखेंगे कि मैं इस इस प्रतिज्ञा प्रतिज्ञा से बंधा बंधा हुआ हुआ हूँ। जैसे जैसे हम हम देखते देखते हैं कि रामायण रामायण में लक्ष्मण लक्ष्मण ने एक एक लकीर लकीर खींची खींची वह वह लकीर लकीर रक्षा रक्षा करने करने वाली वाली नहीं नहीं थी, लेकिन लेकिन जैसे जैसे ही मर्यादा मर्यादा की लकीर लकीर को पार पार किया किया तो रावण रावण ने पकड़ पकड़ लिया लिया। मतलब मतलब जैसे जैसे ही मैंने मैंने अपनी अपनी मर्यादा मर्यादा को तोड़ा तोड़ा। मैं मेरे मेरे अंदर अंदर का रावण रावण मेरे मेरे अंदर अंदर की नकारात्मकता नकारात्मकता ने मुझ मुझ पर पर विजय विजय प्राप्त प्राप्त कर कर ली। हमें हमें यही यही समझना समझना होता होता है कि जब जब हम हम कोई कोई भी प्रतिज्ञा प्रतिज्ञा करते करते हैं उसमें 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 हमारी हमारी अपनी अपनी रक्षा रक्षा समाई समाई होती होती है। जब जब बहन बहन अपने अपने भाई भाई को राखी राखी बांधती धती बांधती है अपने अपने साथ साथ रक्षा रक्षा के बंधन बंधन में बांध बांध लेती लेती है। अब अब आज आज के समय समय में महिला महिला सशक्तिकरण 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 की बात बात की जाती जाती है। वास्तव वास्तव में सशक्तिकरण सशक्तिकरण सिर्फ सिर्फ महिलाओं महिलाओं का न हो बल्कि बल्कि हर हर आत्मा आत्मा अपने अपने आपको आपको इतना इतना सशक्त सशक्त कर कर ले कि वो अपनी अपनी रक्षा रक्षा खुद खुद कर कर सके सके। ये रक्षा रक्षा है हमारी हमारी अपनी अपनी अपने अपने आप से आप से। कहते कहते हैं ना मन मन ही हमारा हमारा मित्र मित्र और और मन मन ही हमारा हमारा मन ही हमारा दुश्मन दुश्मन है। मन मन हमारा हमारा दुश्मन दुश्मन है। मतलब मतलब हमारे हमारे नकारात्मक नकारात्मक विचार विचार जैसे जैसे बुरा बुरा लगने लगने की आदत आदत थोड़ा थोड़ा सा किसी किसी ने कुछ कुछ कहा कहा नहीं नहीं कि मेरे मेरे आंसू आंसू आने आने लगे लगे तो दुश्मन दुश्मन कौन कौन है? जब जब परमात्मा परमात्मा इस इस सृष्टि सृष्टि पर पर अवतरित अवतरित होते होते हैं, वे हमें हमें ज्ञान ज्ञान देते देते हैं, प्यार प्यार देते देते हैं, शक्ति शक्ति देते देते हैं, लेकिन लेकिन सिर्फ सिर्फ देने देने से वो हमारे हमारे अंदर अंदर आ नहीं नहीं जाता जाता है। उसके उसके बाद बाद मुझ मुझ आत्मा आत्मा को प्रतिज्ञा प्रतिज्ञा करनी करने करनी होती होती है। तब तब हम हम अपनी अपनी रक्षा रक्षा होते होते हुए हुए होते हुए होते हुए देखते देखते हैं। परमात्मा परमात्मा की भूमिका भूमिका है हमें हमें वो धागा धागा बांधना बांधना, फिर फिर उसकी उसकी प्रतिज्ञा प्रतिज्ञा में बंधना बंधना ये हमारी हमारी बंधना बंधना ये हमारी हमारी भूमिका भूमिका है। हम हम अपनी अपनी रक्षा रक्षा खुद खुद करेंगे करेंगे। अपने अपने ज्ञान ज्ञान को इस्तेमाल इस्तेमाल करने करने से मेरी मेरी रक्षा रक्षा हुई हुई। लेकिन लेकिन जब जब तक तक मैं उसको उसको इस्तेमाल इस्तेमाल नहीं नहीं करूँगी करूँगी, तब तब तक तक मेरी मेरी रक्षा रक्षा नहीं नहीं, होगी होगी, जीतना जितना, हम हम, मर्यादाओं मर्यादाओं में चलेंगे चलेंगे, उतनी उतनी, आत्मा आत्मा की शक्ति शक्ति बढ़ती बढ़ती जाएगी जाएगी, कई कई लोग लोग मिलते मिलते हैं, जो कहते कहते हैं, आज आज हमारा हमारा रिश्ता रिश्ता पहले पहले से अच्छा अच्छा हो। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक और नए एजुकेशनल वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।